शुरुआत के टेन मिनट्स में हमने आज जो ट्रेड एग्जीक्यूट किया है उसको एक्सप्लेन किया है एंड ट्वेल्व मिनट्स के बाद में कैंडल्स के कलर के ऊपर का डिस्कशन है। ये चीज़ हम इसलिए आपको इन्फॉर्म करें ताकि अगर डायरेक्ट आपको स्किप करके सारा कॉन्सेप्ट स्किप करके आज के ट्रेड एग्जीक्यूशन और रीडिंग्स को, प्राइस एक्शंस को स्किप करके सीधे कैंडल कलर्स के ऊपर जाना हो तो आप स्किप कर सकते हो। ट्वेल्व मिनट्स आगे तक बढ़ा दीजिए आप और डायरेक्ट वहाँ पर पहुँच जाएंगे। हाँ, ट्रेड एग्जीक्यूशन में live मार्केट में जिस तरह से हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया है, कैसे क्वांटिटीज, स्टॉप लॉस, टारगेट वगैरह उसको समझना है तो without any type of skip आप पूरा वीडियो देख सकते हो। Thanks and welcome to the studio traders. NCC को आज के दिन हम फिर से ट्रेड कर रहे हैं। कल भी हमने एनसीसी को ट्रेड किया था एंड डाउन साइड की तरफ हमने इसके अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूशन किया था कि प्राइजेस के अंदर जो मूवमेंट्स थे कल से पहले के, ये देखिए यहाँ से प्राइस हमारा कंटिन्यू डाउन साइड की तरफ फॉल हो रहा है। लोज हाइज लोज, अब देखिए हाई प्रोटेक्टेड है, हाइज लोज, फिर से high protected, high low high और लो, कुल मिलाकर के लोज ब्रेक होते चले जा रहे हैं एंड हाइज प्रोटेक्टेड है ये वाले। तो 14 को तो इसके अंदर अपना स्टॉप लॉस गया था बिकॉज हमने यहाँ पर इसे बाइंग के लिए दिया था, बट प्राइस यहाँ पर देखिए ऊपर की तरफ गया है एंड यहाँ से फिर ये नीचे की तरफ गिर गया था। तो उम्मीद ये थी क्योंकि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट बहुत अच्छे खासे वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट एनसीसी के अंदर देखने को मिले थे। देखिए वॉल्यूम ऑन कर देते हैं, यहाँ पर देखिए बहुत अच्छे खासे वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट थे, बट प्राइस ने अप मूव दिखाने के बजाय वहाँ से डाउन मूव शुरू कर दिया एंड अपना ये वाला गैप फिल कर दिया था। ये तो कल ही फिल हो गया था and price lower lows lower highs lower lows lower highs lower lows lower highs continue लगा रहा था। सो यहाँ पर हमने अपने प्रॉफिट्स बुक कर लिए थे कल के सेशन में। अब आज भी देखिए क्या हुआ है, मार्केट के जो मूवमेंट्स कल के थे आज उन्हीं मूवमेंट्स को मार्केट फिर से कंटिन्यू कर रही है, मतलब lower lows lower highs lower lows lower highs continue लग रहे हैं एंड आज भी सेम चीज़ हुई है, प्राइस हमारा नीचे की दिशा में ही गिर रहा है। आज हमने जो इसके अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया है 88.60 का हमारा ट्रेड एग्जीक्यूशन है। Stop loss eighty one, order book open करते हैं। सो टेन थाउजेंड के अराउंड तो प्रॉफिट चल रहा है एंड ऑर्डर बुक देखते हैं। ऑर्डर बुक में देखिए कई सारी क्वांटिटीज़ है। यहाँ पर एक्चुअली हमें लगानी थी सिक्स थाउजेंड क्वांटिटीज़। सिक्स थाउजेंड क्वांटिटीज़ की बजाय हमने यहाँ पर गलती से मार दी सिक्स हंड्रेड क्वांटिटीज़। इसके बाद में फिर हमने फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड क्वांटिटीज़ मारी कि सिक्स थाउजेंड हमारी कंप्लीट हो जाएंगी, पूरी हो जाएंगी। बट यहाँ पर क्या हुआ कि five thousand one hundred and eighty seven quantities ही एग्जीक्यूट हुई और फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड का ऑर्डर लगा हुआ था। तो टोटल जो अपने पास क्वांटिटीज़ आई फाइव सेवन एट सेवन जिसका स्टॉप लॉस लगा हुआ है, और बाकी शायद दो सौ तेरह क्वांटिटीज़ बचती है ना, दो सौ तेरह, दो सौ तेरह क्वांटिटीज़ का ऑर्डर मिला नहीं अपना, दो, दो सौ तेरह, हाँ दो सौ तेरह क्वांटिटीज़ का ऑर्डर मिला नहीं। सो ये जो ऑर्डर है अपना, ये ट्रेड है फाइव सेवन एट सेवन क्वांटिटीज़ के साथ एग्जीक्यूट किया, स्टॉप लॉस एट नाइन का हमारा लगा हुआ है। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार एंड वापस चलते पोजीशन बुक में। सो पोजीशन बुक में प्रॉफिट अपना देखिए इंक्रीज हो गया twelve thousand four hundred and seventy two के आसपास का प्रॉफिट अपना चल रहा है। फर्स्ट टारगेट हमारे इसके अंदर एटी सेवन का था जो कि एक बार में मार्केट ने ब्रेक कर दिया, नीचे की तरफ है एंड इस वक्त का जो प्राइस चल रहा है एटी सिक्स के अराउंड का चल रहा है। प्रॉफिट्स तो ट्वेल्व थाउजेंड इलेवन थाउजेंड के अराउंड चल रहे हैं।
अब यहाँ से भी अगर प्राइस हमारा नीचे की तरफ जाता है, सो इसके जो टारगेट लेवल्स हमें दिख रहे हैं ये वाले, ये वाला पॉइंट, सो ये टारगेट एरिया बन रहा है। अब एक चीज़ देखेंगे यहाँ पर हम लोगों ने अपनी एंट्री कैसे ली, स्टॉप लॉस कैसे लगाए, टारगेट्स क्या थे। दूसरी चीज़ हायर टाइम फ्रेम की अपनी एनालिसिस क्या थी, बिकॉज बहुत वॉलेटाइल स्टॉक है ये। हालांकि एटी सिक्स रुपीज़ का स्टॉक है और ट्रेड्स भी जो हम एग्जीक्यूट करते हैं वो 500 के ऊपर के स्टॉक्स होते हैं जिसको कि हम ट्रेड करते हैं। एंड इसको हम इसलिए ट्रेड कर रहे हैं बिकॉज बहुत ज़्यादा पोटेंशियल एनसीसी के अंदर है। हालांकि छोटी छोटी कैंडल्स फॉर्म होती है, लेकिन वो छोटी छोटी कैंडल्स काफ़ी अच्छी फॉर्म हो जाती हैं। कल भी
मॉर्निंग में अपने एनसीसी का जो टारगेट एरिया था 86.30 का था। यहाँ पर प्राइस बिल्कुल भी कह सकते हैं कि अगर हमने पहले से ऑर्डर लगा करके रखा होता तो पॉसिबिलिटीज़ हैं कि जितनी क्वांटिटीज़ हैं अपने पास 5000 के आसपास वो सारी क्वांटिटीज़ यहाँ पर निकल जाती हैं, बट मौका नहीं दिया निकलने का और पहले से कोई ऑर्डर भी हम लगा करके नहीं रखते हैं। सो अभी तक हम इसको होल्ड कर रहे थे और प्राइस ने जस्ट क्या किया है, इस वाले ट्रेंड को छोटा सा एक इसका बोल सकते हैं कि आधे घंटे का एक ट्रेंड लाइन इसने ड्रॉ की थी, उसको डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया। मे बी 86.30 तक अगर ये इस वक्त आता है ना तो यहाँ पर अपना जो प्रॉफिट होगा हम उसको बुक कर लेंगे। और अगर प्राइस ने इस वाले लेवल के नीचे एक भी कैंडल क्लोज की तो ऐसा भी हो सकता है कि प्राइस यहाँ से 1 या 1.5% फिर से गिर जाए। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है ten thousand one, ten thousand one fifty seven, ten thousand one hundred fifty seven point two five के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है। देखिए कैंडल कलर्स के ऊपर काफ़ी सारी चीज़ें मैटर करती हैं। आज के वीडियो में जो मेन टॉपिक रहेगा अपना कि कैंडल्स के कलर को किस तरह से हम लोग समझ सकते हैं। candle colour से हमारा मतलब है, बहुत बार होता है कि हम लोग बुलिश कैंडल को ग्रीन कैंडल्स मान के चलते हैं, या ग्रीन कैंडल जो होती है उसको बुलिश कैंडल मानते हैं, रेड कैंडल होती है उसको बेरिश कैंडल मानते हैं, कई सारी पिन बार्स होती है उसको हम लोग बुलिश या बेरिश मान के चलते हैं। कैंडल्स के कलर के ऊपर उसके मूवमेंट्स तय नहीं किए जाते। ग्रीन कैंडल बेरिश भी हो सकती है, रेड कैंडल बुलिश भी हो सकती है। आज उन्हीं पैटर्न्स को हम लोग समझने की कोशिश करेंगे, कब कब ये कैंडल्स हमें ट्रैप कर सकती हैं और कौन कौन सी ऐसी टेक्निक्स हैं जिनके आधार पर हम इन कैंडल्स में ट्रैप होने से बच सकते हैं। तो एक एक चीज़ को भी डिस्कस करेंगे। एंड सेकंड चीज़, एनसीसी के अंदर जो भी लोअर टाइम फ्रेम पर मैं प्राइस एक्शंस में जैसे हमने प्राइस को रीड किया एंड हायर टाइम फ्रेम पर हमने जैसे प्राइस को रीड किया, वो भी सारी चीज़ें समझेंगे। सो थैंक्स, वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आओ तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आप देखोगे मॉर्निंग में हमने जो अपना सबसे पहला ऑर्डर लगाया था 945 के पास में 88.65, ये वाला एरिया था जहाँ से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। एक्चुअली यहीं से हमें 6000 क्वांटिटीज़ का ऑर्डर एग्जीक्यूट करना था। तो लीजिए पेस्ट कर देते हैं 65। ये ये 88.65 क्या है, कल की आप कैंडल देखोगे 1235 की कैंडल, क्योंकि कल की इस कैंडल ने लो लगाया था 88.65। हमें कल के लोस के पास से ही अपने ट्रेड एग्जीक्यूट करने थे, वहीं से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट। ये एरिया हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, लोअर टाइम फ्रेम पर हम समझेंगे। जैसे कि हमने आपको बताया मॉर्निंग में कि फोर्टीन ऑफ दिसंबर को हमने इसके अंदर बाई साइड की तरफ ट्रेड एग्जीक्यूट, सो वहाँ भी स्टॉप लॉस गया और मेरा भी खुद का स्टॉप लॉस इसके अंदर चला गया था।
बट जिस दिन स्टॉप लॉस गया उस दिन आप देखोगे कि प्राइस के जो मूवमेंट्स हैं वो उस दिन से लगातार डाउन साइड की तरफ के ही हो रहे हैं। देखिए कई सारे लोज मार्केट ने लगाए थे। एक जो सबसे सही और लोवेस्ट लो पॉइंट हमको मिला था वो ये वाला एरिया था जहां से प्राइस ऊपर की तरफ गया था और इसी के पास में प्राइस हमारा क्लोज हो गया। मतलब इसने कई सारे लोज फॉर्म किए थे। नेक्स्ट डे क्या हुआ, जब हमने इसके अंदर प्रॉफिट, क्योंकि कल का सेशन जो था हमारा फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को भी हमने एनसीसी को ट्रेड किया था। रीज़न क्या था उसका कि प्राइस जिस तरह से लोस को कंटिन्यू कर रहा था वैसे ही फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को भी इसके अंदर आप देखोगे तो इसने अपने लोस प्राइस कहीं पर भी अपने हाई को ब्रेक करने की कोशिश नहीं कर रहा है और फाइनली यहाँ पर इसने लोस को ब्रेक कर दिया। सिंपल सी चीज़ें समझने वाली। हायर टाइम फ्रेम पर अभी हम लोग गए नहीं, सिर्फ lower lows lower highs lower low lower highs lower low lower highs, यही सारी चीज़ें चल रही हैं। कंटिन्यू पंद्रह को हुआ ना। अब देखिए पिछले दो दिन से market lower lows lower highs लगा रही है। अब अगर इसको ऊपर की दिशा में जाना है तो क्या करना होगा, प्राइस को कम से कम अपना कोई हाई ब्रेक करना होगा। जैसे कि ये वाले हमारे हाईज, ये सभी को मालूम होता है लोअर लोज लोअर हाईज किस तरह से काम करते हैं, लेकिन यूज़ कहाँ पर किए जाएंगे, कैसे यूज़ किए जाएंगे। हो सकता है आपने भी इसके बारे में पहले पढ़ रखा हो, समझ रखा हो, इसको देखा हो, लेकिन जब यूज़ करने की बात आती है तो कई बार आप कंफ्यूज हो जाते होगे कि यूज़ कैसे करें। मालूम तो है लोअर लो लोअर हाइज, ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है प्रैक्टिस के ऊपर। कुछ टेक्निक्स भी लगती हैं जिसमें हम लोग वॉल्यूम एंड प्राइस इन दोनों का मिक्सअप करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि प्राइस में किस तरह से लोअर लोज और लोअर हाइज फॉर्म हो रहे हैं। जैसे कि देखिए एक ये वाला हमारा लो लगा हुआ था, कल के सेशन का सबसे लास्ट हमारा ये वाला लो था। प्राइस ने हमारे इस लो के पास में पहुंचते ही यहाँ से वॉल्यूम के ब्रेकआउट कर दिए। प्राइस का जो प्रीवियस स्विंग था उसके ब्रेकआउट पर देखिए प्राइस ने किस तरह से वॉल्यूम्स इंक्रीज कर दी। एक तरह से हमारे स्विंग को आइडेंटिफाई कर देते हैं इस तरह के वॉल्यूम्स के स्ट्रक्चर्स एंड प्राइस के स्ट्रक्चर्स। अच्छे स्ट्रक्चर्स आपको मिलेंगे ब्रेकआउट में और वॉल्यूम्स के भी ठीक ठाक स्ट्रक्चर्स मिलेंगे। जैसे कि कोई भी एक एरिया आप मान के चलो कि आप जिसको मानते हो कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है, अब उसको मार्केट के ऊपर एक बार छोड़ भी दो, देखते हैं मार्केट इसको मानती है या नहीं। अगर उस लेवल को प्राइस ने एक हैवी वॉल्यूम के साथ ब्रेक किया, इसका मतलब कहीं ना कहीं आपके उस लेवल को मार्केट रिस्पेक्ट कर रही है। और यही एक तरीका होता है अपने लेवल्स के पावर को समझने का, आपका लेवल कितना स्ट्रांग है ये चीज़ पता करने का। ये बिल्कुल फर्स्ट लेवल है, एकदम सिंपल तरीके से इस तरह से पता करते हैं। बाकी यहाँ पर एक सिंगल कैंडल्स भी होती हैं और फिर कई सारी वॉल्यूम्स के स्ट्रक्चर्स यहाँ पर बनते हैं जो कि ग्रुप ऑफ वॉल्यूम स्ट्रक्चर्स बोले जाते हैं। जैसे एक कैंडल से तो ये हुआ कि हमारा लेवल ब्रेक हो गया, इसके बाद में फिर कई सारी वॉल्यूम्स बनती है, प्राइस हमारा सस्टेन करता है या फिर ब्रेकआउट कर देगा, या इन ग्रुप ऑफ सपोर्ट्स का ब्रेकआउट जैसे नीचे की तरफ होता है तो ये एक्स्ट्रा कंफर्मेशन के तौर पर हम अपने लेवल को आइडेंटिफाई करते हैं। अभी क्या है, बेसिक्स में तो लोग मदर कैंडल, इंगल्फिंग कैंडल और पिन बार इसी में फंसे रहते हैं। यहाँ पर तो आते आते हो सकता है कि वो मार्केट से आउट हो जाते हो, सही तरीका ही नहीं मालूम है। प्राइस एक्शंस के देखिए कितने सारे वीडियोस हम अपलोड करते हैं, आप उसको देखोगे ना तो समझ में आएगा कि एक्चुअली प्राइस एक्शन वर्क किस तरह से करता है। बट लोगों की आदत क्या होती है ना कि इतना दिमाग लगाने, इतना दिमाग ही नहीं लगाते हैं वो, उन्हें लगता है वो फटाक से कैसे पता चल जाए, तो बहुत डीप है क्या इसको समझना।
हटाओ, दूसरी जगह के। अच्छा यहाँ पर हो रही है तो बड़ा बड़ा प्रॉफिट हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, बहुत ईजी वे में हो रहा है है ना। नाइन फिफ्टीन के कैंडल से उनको प्रॉफिट हो जा रहा है। शुरुआत मॉर्निंग के आधे घंटे और एक घंटे के अंदर ही प्रॉफिट बन रहा है। आप लोग भी बनाते होगे ना प्रॉफिट मॉर्निंग के आधे घंटे में, आप लोग तो एक एक लाख रुपए बनाते होगे। अगर बना रहे हो तो फिर तो आपको ये वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन प्रोफेशनली अगर आपको समझना है, सीखना है ना, प्राइस एक्शन को लेकर के क्यूरियोसिटी है, तो इस तरह से आपको एक एक कैंडल को रीड करना पड़ेगा। हलवा नहीं है मार्केट में पैसा बना ले जाना। कोशिश करिए, जो भी चीज़ें हम बोलते हैं ना, जो एक्सरसाइज आपको देते हैं, उन एक्सरसाइजेस को करिए। अब जैसे एनसीसी के अंदर हम ये प्राइस एक्शन आपको बोल रहे हैं, ये एनसीसी में ही नहीं, आप किसी भी स्टॉक में लगा लो, हर स्टॉक के अंदर काम करता है। यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, प्राइस के ब्रेकआउट, फिर प्राइस आपका सपोर्ट एरिया पर आया, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गए। वापस देखिए प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया और इसने आज के सेशन में अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं किया। और हमने अपना ट्रेड कहाँ पर एग्जीक्यूट किया, जैसे ही प्राइस ने कल के लेवल्स को कंटिन्यू किया, वापस से अप मूव दिखाया, हमने देखा कि प्राइस इस वाली रेंज के अब ये बाहर निकल रहा है। यही तो रीज़न था ना कि यहाँ पर हमने ट्रेड लगाया, एग्जीक्यूट नहीं हुआ, फिर नीचे की तरफ आया प्राइस, फिर नीचे की तरफ आया, तो इस तरह से करके थोड़ी थोड़ी क्वांटिटीज हमारी एग्जीक्यूट हुई। तो एवरेज प्राइस जो हमको मिला वो आप देखोगे पोजीशन। अब यहाँ से देखिए प्राइस के अंदर कंटिन्यूएशन से स्टार्ट हुई, जैसे कि price previous to previous day में सपोर्ट ब्रेक कर रहा था, कल इसने सपोर्ट ब्रेक किया और आज भी इसने सपोर्ट ब्रेक किया। और अभी प्राइस 8665 पर रुका हुआ है और यहीं से हमने इसके अंदर टारगेट बुक करने हैं सारे। तो अभी का जो प्रॉफिट चल रहा है इसमें 11,600 का चल रहा है ना, चलने देंगे इसको। एंड स्टॉप लॉस हम समझा देते हैं आपको कि स्टॉप लॉस हमने क्यों यहाँ पर लगाया। देखिए यहाँ एक कैंडल आपको दिख रही होगी, ये वाली, ये छोटी वाली जो कैंडल है ना, इसके जस्ट लो पर हमने स्टॉप लॉस रखा, एटी नाइन रुपीज़ का स्टॉप लॉस है। यहाँ पर देखिए ऑर्डर बुक के अंदर आपको स्टॉप लॉस मिलेगा एटी नाइन रुपीज़ का स्टॉप लॉस। इसको भी रिफ्रेश कर लेते हैं। एंड एटी नाइन रुपीज़ के स्टॉप लॉस में क्या है, क्यों हमने यहाँ पर रखा, आप देखोगे कि मॉर्निंग में जो सबसे पहले स्विंग ड्रॉ हुए थे, ये प्राइस ने लो लगाया ना, इसके नीचे इस जो ग्रीन वाली कैंडल ना, इसके नीचे फिर प्राइस क्लोज नहीं हुआ था, यहाँ से ऊपर चला गया था ऐसे, बट सस्टेन नहीं हुई मार्केट और वापस से इसने इस ग्रीन वाली कैंडल की रेंज के अंदर आकर के ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पर लो, एक ये हाई लगा, प्राइस ने इस ग्रीन वाली कैंडल का लो ब्रेक नहीं किया, मतलब क्लोजिंग नहीं की इसके नीचे, और यहाँ से प्राइस फिर सीधे आपका ऊपर की तरफ चला गया। इस ग्रीन वाली कैंडल का जो लो है और हाई है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब हम इसको मार्क कर लेंगे। अब देखिए प्राइस ऊपर की तरफ गया, हम देख रहे हैं कि कल से मार्केट क्या कर रही है, अपने लोज को ब्रेक कर रही है, ये वाले लोज, और इसको मार्केट ऑलरेडी ब्रेक कर चुकी है। और अगर प्राइस को स्ट्रांग होना तो फिर इसे अपने स्विंग हाइस ब्रेक करने पड़ेंगे। ये वाले एरियाज तो यहाँ तक तो मार्केट गई नहीं है, इसके नीचे से इसके अंदर प्राइस एक्शन आपको शो कर रही है। अब ग्रीन वाली कैंडल का हाई एंड लो हम मार्क कर लेंगे। यहाँ से प्राइस देखिए ऊपर की तरफ गया, एक रिजेक्शन बना और रिजेक्शन के बाद में प्राइस हमारा फिर नीचे की तरफ। अब एक बार जब इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे मार्केट ने अपने मूवमेंट्स स्टार्ट किए तो मुश्किल है फिर वापस से प्राइस इस ग्रीन वाली कैंडल की रेंज के अंदर जाए। तो यहाँ पर टॉप पर हमें कौन सी कैंडल मिली, ये वाली, ये ग्रीन वाली। सो ये सारी चीज़ें देखते हुए और इस ग्रीन वाली कैंडल को जस्ट अपना सिग्निफिकेंट पॉइंट मानते हुए हमने यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगाया। टारगेट्स एरिया हमने आपको बताया ही, यहाँ पर कहीं पर हम लोग अपने टारगेट्स को बुक करेंगे।
सो, देखते हैं आज आज की मार्केट अपने लिए क्या रखा हुआ है। सो इलेवन थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट अपना चल रहा है। जैसे प्राइस इस एरिया में आता है हम लोग यहाँ से अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे। और अब गेम स्टार्ट होता है green candle and red candles का, बुलिश और बेरिश कैंडल का। इसको समझने के लिए सबसे पहले आपको कुछ एक चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। प्राइजेस के जो ट्रेंड्स होते हैं ये या तो बुलिश होंगे या फिर बियरिश होंगे। इस ट्रेंड में होता क्या है कि प्राइस जो हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, अब ज़रूरी तो नहीं है कि अप साइड में अगर कोई प्राइस जा रहा है तो उसके अंदर हमेशा ग्रीन कैंडल्स ही फॉर्म होंगी, या प्राइस जो हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है तो उसके अंदर रेड कैंडल्स ही फॉर्म होते हैं, ऐसा तो होता नहीं। जैसे हम आपको एक एग्जाम्पल दिखाएं, बीपीसीएल का चार्ट कंटिन्यू यहाँ से प्राइस नीचे की दिशा में गिरता चला है और एक भी आप नहीं देख रहे हो कि कोई ग्रीन कैंडल्स बनी हो पूरे इस मूवमेंट में। लेकिन यहाँ से प्राइस के अंदर क्या हुआ है, कुछ ग्रीन कैंडल्स फॉर्म हुई है। आप एक चीज देखोगे कि प्राइस का जो बेसिक ट्रेंड है ये डाउन ट्रेंड है। फिर से प्राइस ने क्या किया, एक हाई लगा दी, यहाँ पर देखिए लो लगा दी। प्राइस अपने सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा है, बहुत तो नॉर्मल वे में हम इसको लेकर के चल रहे हैं। प्राइस यहाँ से अपने सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा है एंड रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर रहा है। रेजिस्टेंस के पास से प्राइस को रिजेक्शंस मिल रहे हैं और प्राइस यहाँ से हमारा कंटिन्यू नीचे की तरफ गिर गया। अब आपको क्या लग रहा है इस ग्रीन वाली कैंडल्स का, या यहाँ पर जितनी भी ग्रीन कैंडल्स बनी हैं ये बुलिश कैंडल्स हैं या बेरिश कैंडल्स हैं, किस तरह से हम लोग इसको जस्टिफाई कर सकते हैं। भले ही प्राइस हमारा अप ट्रेंड में है, लेकिन जैसे ही ये रिट्रेसमेंट पूरा होगा और अगर ये रिट्रेसमेंट सक्सेस रहा तो प्राइस फिर यहाँ से कंटिन्यू अपना फॉल करेगा और फिर ये अपने सपोर्ट्स को ब्रेक कर देगा। जैसे आपने दिखा ना एनसीसी के अंदर हो रहा है, सेम वही स्ट्रक्चर्स आपको बीपीसीएल के अंदर दिख रहे हैं कि प्राइस हमारा गिर रहा है, गिरते हुए पे यहाँ पर देखिए ग्रीन कैंडल्स फॉर्म हुई, लेकिन प्राइस का जो बेसिक ट्रेंड है वो हमारा बियरिश है। तो यहाँ पर चाहे जितनी भी आप बुलिश कैंडल देख लो, आप इस ट्रैप में नहीं फंसोगे कि ये तो ग्रीन कैंडल्स बन रही है, यहाँ से हम लोग बाई कर लेंगे। इस तरह की चीज़ें जब हम लोग करने जाते हैं ना, तभी होता है कि बुलिश कैंडल को देख करके हम ट्रैप में फंस गए। इससे बचने का सिर्फ एक सिंपल सा ये तरीका होता है कि आप प्राइस के एक बेसिक ट्रेंड को समझो। हायर टाइम फ्रेम पर अगर हम लोग किसी भी लेवल को ड्रॉ कर लें, वो अगर हमारा रेजिस्टेंस एरिया है ये वाला, तो प्राइस क्या करेगा ना, यहाँ से अपने रेजिस्टेंस एरिया तक जाने की कोशिश करता है और यहाँ से फिर से नीचे की तरफ गिरेगा। ये ड्राइंग्स जितनी इजी होती है ना, चार्ट्स पर जब आप काम करोगे तो एक्चुअली इतना इजी नहीं होता है। ये ड्राइंग सिर्फ इसीलिए है ताकि समझ में आसानी से आ जाए जो पॉइंट, जिस पॉइंट ऑफ व्यू को हम क्लियर करना चाहते हैं आपको। अब एक रेजिस्टेंस और यहीं पर मान के चलते हैं कि कोई एक हमारा सपोर्ट पॉइंट है, यहाँ पर जैसे ही प्राइस आया अपने रेजिस्टेंस तक, ये हायर टाइम फ्रेम के एरियाज हैं। हायर टाइम फ्रेम पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर अगर प्राइस आता है तो बहुत ज़्यादा हद तक चांस है, प्राइस अगर रेंज बाउंड है तो यहीं से ऊपर चला जाएगा और अगर ट्रेंडिंग है यहाँ से ब्रेक आउट मार देगा, वरना ये ब्रेक इन साइड में ये ट्रेड करता रहेगा आराम। कोई आपका सपोर्ट एरिया है, प्राइस नीचे की तरफ, वॉल्यूम्स काफ़ी अहम रोल प्ले करती हैं। बस जैसे प्राइस हमारा नीचे की तरफ तो गिर रहा है, बट इसके अंदर जो वॉल्यूम्स हैं फॉल हो रहे हैं, वॉल्यूम्स भी गिरती चली जा रही है और प्राइस भी हमारा गिर रहा है। बहुत ज़्यादा हद तक चांस ये होता है कि यहाँ से प्राइस के अंदर कोई मूव है और प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला जाए, अगर ये आपको स्ट्रॉन्ग एरिया। कई बार हम लोग प्राइस के अंदर हो रही मूवमेंट्स का एक एवरेज निकालते हैं, जस्ट लाइक टाटा स्टील के अंदर या फिर रिलायंस के अंदर नॉर्मल कैंडल्स हमारी 0.15, 0.20, 0.30% की बन रही है, बट वही प्राइस जब हमारे एक मेजर सपोर्ट पॉइंट पर आए और प्राइजेस के अंदर की जो मूवमेंट्स हैं ये कम हो जाए, मतलब 0.1, 0.05 या 0.20% की हो करके प्राइस यहाँ पर आकर के रुक जाए। बहुत हद तक ये होता है कि प्राइजेस के कलर तो हमें रेड मिल रहे हैं बट यहाँ से मूव हमें बुलिश नज़र आता है, तो इन कैंडल्स को भी हम लोग बुलिश कैंडल ही कहते हैं। बट इन बियरिश कैंडल्स का यूज़ कहाँ पर करना है ये मालूम होना चाहिए। बियरिश कैंडल का यूज़ जब हम लोग बुलिश कैंडल पर करना चाहें। दूसरी चीज़ होती है, कई बार आपने देखा होगा कि पिन बार्स फॉर्म होती है। Pin bar, bullish pin bar क्या होती है, ये हो गई। अब इसी में एक पिन बार होती है, कलर तो रेड है बट ये पिन बार हमारी बुलिश है। बियरिश में क्या होता है, बॉडी एक रिजेक्शन। देखिए कलर रेड है बट यहीं पर हम लोग देख रहे हैं कि प्राइस का क्या कलर मैटर करता है। वहीं देखिए आप दूसरी जो कैंडल हमने फॉर्म की है ये हमारी एक कलर में तो ये ग्रीन है बट एक्चुअली ये बियरिश कैंडल होती है। इस तरह से कलर्स के जो कैंडल्स होते हैं, कई बार आपको प्राइस के मूवमेंट्स के आधार पर, अभी जो दो और तीन एग्जांपल्स हमने दिए ना, वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, प्राइस नीचे की साइड में गिर रहा है और वॉल्यूम्स के जो कलर हैं वो रेड हो रहे हैं, मतलब कि ये एक बुलिश मूव की निशानी होती है। दूसरा, रेड कैंडल अगर फॉर्म हो रही है तो ज़रूरी नहीं है कि वो बियरिश है, ये बुलिश कैंडल भी हो सकती है। और बेरिश कैंडल फॉर्म हो रही तो ज़रूरी नहीं है बुलिश है, ये बेरिश कैंडल भी बन सकती है ग्रीन कलर की कैंडल होने के बावजूद। अब हम इसका बताते हैं आपको हैक, जैसे कि ये हमारी बुलिश कैंडल। अब इस बुलिश कैंडल को अभी हमने क्या बताया आपको, बुलिश कैंडल है बट हो सकता है कि इसका जो मेजर स्ट्रक्चर और मूव हो रहा हो ये डाउन का हो, मतलब ये एक बेरिश कैंडल हो, क्योंकि प्राइस हमारा ऊपर से नीचे की दिशा में गिरता हुआ आया है और इसने एक कैंडल फॉर्म कर दी जिसका कि डाउन साइड की तरफ से हमें एक रिजेक्शन देखने को मिला। हम क्या करेंगे, इस बुलिश कैंडल के ट्रैप में नहीं फंसेंगे, इस बुलिश कैंडल के लो के ब्रेकआउट का हम जस्ट वेट, क्योंकि बहुत से ऐसे ट्रेडर होंगे जो कि ये मानते हैं कि ये एक बुलिश कैंडल है, बुलिश पिन बार है, ब्रेकआउट के बाद में ट्रेड कर देंगे। आप यहाँ पर रुक जाओगे एक बेसिक स्ट्रक्चर, बेसिक मूव देख करके, और जैसे ही प्राइस अपना लो ब्रेक करे आप यहाँ से ट्रेड मार देना बस। आप देखना उसके बाद में किस तरह से इनके स्टॉप लॉस जाएंगे जिन्होंने यहाँ पर बाई किया होगा। और आपने जब स्टॉप लॉस लेने स्टार्ट कर दिए मार्केट से तो मूव्स जो आपको कैच होते हैं वो बड़े मूव्स कैच होते हैं। मूव से याद आया, अभी अपना एनसीसी के अंदर क्या चल रहा है, अच्छा ही चल रहा है, बारह हज़ार के अराउंड का अपना प्रॉफिट हो रहा है। कल भी twelve thousand four, twelve thousand six hundred के कुछ का प्रॉफिट निकला था अपना, तो चलने देंगे इसको। ओवरऑल जो प्रॉफिट का जो टारगेट एरिया है वहाँ तक तो प्राइस नहीं आया है। यहाँ पर फिर से शुरुआत हम लोगों ने कहाँ पर की थी, कैंडल्स के कलर्स पर हम लोग नहीं तय करते हैं कि वो बुलिश है या बेरिश है। इन कैंडल्स से आपको बचना होगा, कैंडल्स के जो कलर्स हैं ना इनसे बचना होगा और उनकी जो बॉडी लैंग्वेज हो रही है, जो प्राइस एक्शन बन रहा है उसको पकड़ना होगा। अब इसका एक दो एग्जाम्पल भी हम आपको दिखाएंगे। हो सकता है कि प्राइस आपका अप साइड की तरफ आया हो बेसिक स्ट्रक्चर इसका बुलिश हो, बट यहाँ पर कैंडल डाउन साइड की बन गई, कैंडल्स ने हमें दिखाया कि ये एक बेयरिश कैंडल है, रुक जाओ, ट्रेड मत करो, नीचे गिर रहा है गिर जाने दो। अगर हम देख रहे हैं कि इसका मूव बुलिश है और प्राइस ने एक पिन बार बनाया, पिन बार बनाने के बाद में प्राइस गिर रहा है, तो फिर ट्रेड मत मारो। ट्रेंड के अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड मारना ये कोई अक्लमंदी तो नहीं है। हम लोग ट्रेड करेंगे ट्रेंड के साथ में, तो जैसे ही इस पिन बार के ऊपर प्राइस जाकर के आपका क्लोज कर देगा, आप यहाँ से ट्रेड मारोगे। मतलब एक बियरिश पिन बार को आपने as a bullish pin bar consider किया और यहाँ पर जैसे ही प्राइस ने क्लोजिंग की आपने ट्रेड मार दिया। तो इस तरह से आप कैंडल्स के कलर में ट्रैप होने से बच जाओगे। ये बहुत छोटी सी ट्रिक है। देखिए एनसीसी है, मार्किंग्स हटा दे सारी हम लोग, चलिए मार्किंग हटा देते हैं। मार्किंग्स याद रखिएगा क्या है, तो ऑर्डर बुक्स में तो लगा ही हुआ है। अब देखिए फर्स्ट कैंडल देखने से पहले एनसीसी को अभी जब हम लोगों ने रीड किया था तो क्या देख रहे थे, बेसिक ट्रेंड इसका डाउन में है। यहाँ से क्या हो रहा है, आज की जो फर्स्ट कैंडल बनी है हमारी, आपको नहीं लग रहा है इसका कलर भी बुलिश है, रिजेक्शन भी डाउन साइड की तरफ मिला है। क्या होगा, यहाँ से लोग बाई करेंगे ना, ये प्राइस तुम्हारा ऊपर की तरफ जाना चाहिए। बट देखिए क्या किया है इसने, जैसे ही मार्केट ने 915 की इस बुलिश पिन बार के नीचे की तरफ आकर के क्लोजिंग की है, उसके बाद से फिर प्राइस आपका ऊपर की तरफ नहीं जा पाया है। तो ये कैंडल कौन सी हो गई, ये हमारी बुलिश कैंडल नहीं है, ये बेयरिश कैंडल है। ये अगर बुलिश होती तो यहाँ से प्राइस को ऊपर की तरफ निकल जाना चाहिए था। वही हम देख रहे हैं कि प्राइस तो हमारा ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, बट यहाँ पर वॉल्यूम्स क्या कर रही है ना, वॉल्यूम्स हमारी गिर रही। कहने को ये बुलिश मूव है, बट ये एक बेयरिश सिम्टम दिखा रहा है। मतलब कि जो कल प्राइस एक्शंस बने थे, कल के जो सिम्टम्स थे, मार्केट उसको कंटिन्यू करना चाह रही है। तो जैसे ही प्राइस ने कल के हमारे लोज ब्रेक किया, आप लोगों को मालूम है जिस तरह से हम लोगों ने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया, इस तरह से हम लोग कैंडल्स के कलर में ट्रैप होने से बच सकते हैं। अब ये दूसरा एग्जांपल है एशियन पेंट्स का। एशियन पेंट में हम ये मान के चल रहे हैं कि ये अपना एक सपोर्ट एरिया है, बिकॉज ये जो ग्रीन वाली कैंडल है यहाँ से प्राइस ने एक स्विंग हाई लगा दिया था और फिर यहाँ से प्राइस हमारा नीचे की तरफ आ गया। लोअर ये three one one two point five zero का एरिया है। अब फाइव मिनट पर हम लोग जाएंगे। इसमें एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि अप साइड की जो लाइन है वो हमारा एक रेजिस्टेंस एरिया है। हो सकता है कि प्राइस इस तरह से ब्रेकआउट दिखाए आपको और यहाँ से फिर ये ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करे, बट यहाँ पर आपको वॉल्यूम्स देखनी है एंड वॉल्यूम्स के साथ साथ में प्राइस भी देखना है कि प्राइस के स्ट्रक्चर्स एक्चुअली क्या है। अगर ये बुलिश है तो उसको क्या करना होगा, अपनी इस रेंज के बाहर में जाकर के ट्रेड एग्जीक्यूट कर देना होगा। तो हम मान लेंगे कि ये जो मूव हुआ है ये बुलिश मूव है, बट इसके अपोजिट क्या होगा, अगर प्राइस को ऊपर की तरफ नहीं जाना, अपोजिट सोचिए, प्राइस को अगर ऊपर की तरफ नहीं जाना तो वो नीचे की तरफ गिरने की कोशिश करेगा। अगर डाउन साइड की तरफ गिर रहा है तो उसके कौन कौन से सिम्टम्स होते हैं, ये देखिए। क्या अप साइड में जाने के सिम्टम्स आपको नजर आ रहे हैं। अब एशियन पेंट का जैसे ये चार्ट है, ये हमारी three one one two point five zero ये एरिया है ना। प्राइस की गिरने की मूव्स और अप साइड की मूव्स, इन दोनों मूव्स को आप कंपेयर कीजिए कि प्राइस जो हमारा नीचे की दिशा में गिर रहा है तो इसके अंदर के मूव्स कैसे हो रहे हैं। सपोर्ट एरिया है ना, प्राइस नीचे गिर रहा है, इसके अंदर वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हो रही हैं, आज तक इंक्रीज हुई हैं। और इसके बाद में जब ये ऊपर की तरफ गया है तो वॉल्यूम्स भी जो इसके हैं वो नीचे की तरफ गिर रहे हैं। और जैसे ही प्राइस हमारा 3112.50 पर पहुंचे, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए और प्राइस अपने रेजिस्टेंस लेवल के पास में है। पहला सिम्टम। दूसरा, यहाँ पर जो प्राइस है इसकी कैंडल्स देखिए, छोटी छोटी कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं, छोटी छोटी कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं। यहाँ पर एक बियरिश कैंडल बन गई, जिस कैंडल की हम बात कर रहे थे ना अभी, ये एक बियरिश कैंडल बन गई, मतलब प्राइस हमारा ऊपर की दिशा में जा रहा है। बेसिक मूव इसका डाउन ट्रेंड में है, लेकिन प्राइस हमारा ऊपर की दिशा में जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए ट्रैप किया जा रहा है, ये देखिए बेरिश कैंडल बन गई। यहाँ पर भी क्या ये बेरिश कैंडल नहीं है, कलर देख रहे हैं ना, कलर इसका रेड है बट स्ट्रक्चर बुलिश लग रहा है। ये एक तरह की बुलिश कैंडल बन गई हमारी। बट जैसे ही प्राइस ने इस बुलिश कैंडल के नीचे मूव करना स्टार्ट हुआ, यहाँ से देखिए प्राइस किस तरह से टर्न हुआ। ये कुछ ट्रैप्स होते हैं, जब रेगुलरली हम लोग किसी भी एक कॉन्सेप्ट को पढ़ते रहेंगे, समझते रहेंगे, तो ये सारी चीज़ें समझ में आती है। कैंडल्स के कलर, आई होप कि जो चीज़ अभी हमने समझाई होगी ये क्लियर हुआ होगा। और ये सारी चीज़ों का पूरे कॉन्सेप्ट का हम ऐसा मान के चलते हैं 2 या 3% ही है, क्योंकि काफ़ी बड़ा कॉन्सेप्ट होता है। सब समझाने बैठेंगे तो बहुत सारा समय जाएगा। तो इसको जितना हो सके अभ्यास करने की कोशिश करो, प्रैक्टिस करो, इसके ऊपर ट्रेड एग्जीक्यूट करो, लाइव मार्केट में एक्सपीरियंस करो, है ना। बहुत सारी चीज़ें आपको समझने को और सीखने को मिलेंगी। अब देखिए ये प्राइस डाउन साइड की तरफ है, इसने एक मूव दिखाया हम लोगों को, कलर तो हमारा ग्रीन है बट स्ट्रक्चर इसका बेरिश है।
ट्रेड करते करते पावर ही कट हो गया है। सो अब यहाँ से हम लोग एग्जिट कर रहे हैं।
तो ये कैंडल्स भी बहुत अच्छा रोल प्ले करती हैं, है ना।
मोबाइल की स्क्रीन है ये, 1500 कुछ क्वांटिटीज बची हुई हैं एंड यहाँ पर प्रॉफिट अपना चल रहा है टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट चल रहा है और थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड का प्रॉफिट लगभग बुक हो चुका है।
वॉल्यूम्स को भी आपको देखना पड़ेगा, किस जगह पर हम लोग प्राइजेस को देख रहे हैं, ये भी सारी चीज़ें मैटर करती हैं। जैसे कि देखिए एनसीसी के अंदर अपना प्रॉफिट भी कम हो रहा है,
हाँ, 1500 क्वांटिटीज़ बची हुई हैं।
कितना हो गया, 10,400 के अराउंड का प्रॉफिट हुआ। अभी ट्वेल्व, 12,000 के अराउंड हम लोग चल रहे थे।
ये भी जल्दी से निकल जाए। ये कैंडल अपनी बन के ख़त्म होगी।
एंड दो बजकर दस मिनट, मतलब दो बजकर दस मिनट होने वाले हैं। कितना टाइम बचा है?
बहुत मेहनत लगती है वीडियोस वगैरह बनाने में, रेडी करने में, पूरा काफ़ी सारा टाइम जाता है।
दो बजकर पाँच मिनट हुआ है अभी, ठीक है, अभी टाइम है, काफ़ी सारा टाइम है। कोई बड़ा मूव होता है हम कोई एक्शन लेते हैं इसके अंदर, अब बड़ा मूव क्या ही होगा, कुछ एक्शन लेंगे तो इन्फॉर्म करते हैं।
जिस तरह की लाइक्स एंड कमेंट्स की हमें उम्मीद होती है उस तरह का प्यार और सपोर्ट आप लोगों की तरफ से नहीं मिलता है। सो वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है, अगर अच्छा लगता है तो आप इसको लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। एंड आप यहाँ से चलिए चलिए जल्दी से, ओके 15,800, 15,076, हाँ 15,076 रुपीज़ का ओवरऑल प्रॉफिट है। एंड आज के ट्रेडिंग सेशन का वीडियो, ट्रेडिंग सेशन हम लोग यहीं पर क्लोज करते हैं। Thanks and we will meet again.